अट्ठाईस हज़ार रुपया के लाए अभी से हम तीन महीने पहले।
जी।
वो आज हमारे पास उसमें से तीन बकरे, एक बकरी उनसे प्राप्त हो चुकी है। अभी दो हमारी बकरी बीना है।
बुंदेलखंड में किसानों के सामने खेती के साथ साथ और भी कई विकल्प है अगर उन पर गौर किया जाए तो, जैसे कि बागवानी है, फुलवारी है, मत्स्य पालन, कुक्कुट पालन, कई ऑप्शन है किसान के सामने अगर वो करना चाहता है। तो हमारे साथ एक ऐसे ही किसान है जो कि बागवानी के साथ साथ बकरी पालन का भी काम कर रहे हैं और बकरी पालन से उन्होंने बताया कि एक किसान को अच्छा मुनाफा हो सकता है अगर वो सही से करता है। तो बात करते हैं बिहारी लाल जी से। जी भाई साहब, आपने बताया कि आप बकरी पालन किए हुए हैं, तो बकरी पालन की शुरुआत कैसे और कितने रुपए से होती है?
जे एक दिन साहब मैं बैठा था तो हमने दिमाग लगाया कि मैं बागवानी तो कर ही रहा हूँ, फिर हमने सोचा कि इसमें कुछ और किया जाए, तो फिर बकरी पालन की सोची हमने।
जी। जी।
तो फिर स्वयं से ये हमने सेट बनाया, बैंक भी गए, मैनेजरों से बात की कि साहब एन एल एम के तहत, योजना के तहत जो बकरी पालन है तो एक सौ नंग का हमें फाइनेंस मिल जाए।
जी।
तो बोले भाई हमारे यहाँ तो अभी कोई योजना नहीं है।
जी। जी।
तो हम तो ठान चुके थे कि हमको बकरी पालन करना है। तो फिर हमने बकरी पालन अपना थोड़े से रूप में, ज़्यादा ना करके हम पाँच छः नंग ले आए। अट्ठाईस हज़ार रुपया के लाए अभी से हम तीन महीने पहले।
जी।
वो आज हमारे पास उसमें से तीन बकरे, एक बकरी उनसे प्राप्त हो चुकी है। अभी दो हमारी बकरी बीना है।
अच्छा अच्छा।
अब आप भी उसका हिसाब लगा लो कि इसमें क्या है।
यानी सिर्फ अट्ठाईस हज़ार की पूंजी आपने लगाई है और अब जो सामने फ़ायदा दिख रहा है वो कहीं ना कहीं पूंजी तो निकल ही आई उसमें, ऐसा अनुमान है अपना।
जी। हाँ। हाँ।
तो यानी आप किसानों को क्या कहना चाहेंगे ऐसे में?
हम किसान को ये कहना चाहते हैं कि अब आठ साल, आठ दस साल इनको हमको देना ही है और इनसे हम बकरी रखते जाएंगे, बकरा बेचते जाएंगे, तो जो उनके ऊपर का खर्च है वो उनमें होता जाएगा और हम बकरी बढ़ाते जाएंगे।
जी। आपने अपनी पूंजी से काम शुरू किया है और सरकार भी इस पर कुछ मदद देती है, अभी वो मिली नहीं है, वो कोशिश कर रहे हैं आप, अगर मिल जाती है तो और बड़े स्तर पर काम होगा।
जी हाँ। नहीं, मैं गया भी हूँ। जी हाँ। हाँ, तो और मैं बड़े स्तर पर एक अफ्रीकन बी वो बोरगोट है, वो विदेशी नस्ल है,
जी। अफ्रीकन बोर गोट।
बोरगोट विदेशी नस्ल है, उसको मैं रखना चाहता हूँ।
हम्म, बोर गोट। अच्छा, अगर मदद मिल जाए तो, मदद मिल जाए सरकारी।
ये दस फीमेल लाऊंगा या दो मेल लाऊंगा। हाँ, वो महंगी नस्ल है कि एक फीमेल उसकी चालीस पचास हज़ार रुपये की पड़ती है।
तो
यानी कहीं ना कहीं किसानों को मुनाफा है इस पालन में।
हाँ मुनाफा है इसमें। जी हाँ।
जैसा कि बिहारी लाल जी ने बताया है कि बकरी पालन छोटे से रुपए से यानी मात्र अट्ठाईस हज़ार से शुरू किया था, लेकिन आज इतने जानवर बढ़ गए हैं उन्हीं से कि वो पूंजी आराम से बाहर निकल सकती है।
दिखा दीजिए पैसे।
तो इस तरह और भी अन्य खबरों से अपडेट रहने के लिए बने रहें किसान पिटारा के साथ।
तो किसान मित्रों, ये था आज का Krishi Pitaara. हमें उम्मीद है कि ये कार्यक्रम आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर भी करें। किसान मित्रों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।